जवां है मोहब्बत हसी है जमाना, लुटाया है दिल ने खुशी का खजाना।
अल्लाह रखी वसाई, जिन्हें हम नूरजहां के नाम से जानते हैं, का जन्म 21 सितंबर 1926 को ब्रिटिश इंडिया के पंजाब में हुआ। उनके बचपन से ही कला और संगीत के प्रति गहरा झुकाव था। कहते हैं, उन्होंने पहली बार मंच पर चार साल की उम्र में गाना गाया और वहीं से उनके जीवन की सबसे बड़ी यात्रा शुरू हुई। बतौर बाल कलाकार नूरजहां ने पहली बार श्री कृष्ण लीला नामक फिल्म में अभिनय किया। उनके मासूम और प्यारे चेहरे के साथ उनकी सधी हुई आवाज ने सभी का दिल जीत लिया। इसके बाद उनकी किस्मत के दरवाजे बॉलीवुड की दुनिया में खुलते चले गए। इसके बाद नूरजहां ने कई हिंदी और पंजाबी फिल्मों में काम किया। उनकी फिल्मों गुलैब कावली और यमला जट को दर्शकों का बहुत सारा प्यार मिला। लेकिन जो फिल्म उन्हें असली पहचान दिलाने में कामयाब रही वह थी खानदान। इस फिल्म में नूरजहां ने एक अभिनेत्री के रूप में अपनी पहचान बनाई और अपनी सुमधुर आवाज में कई बेहतरीन गीत गाए। खानदान उस दौर की एक ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित हुई। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत के विभाजन के बाद नूरजहां पाकिस्तान चली गईं और वहां की FilmHistory में अपना करियर जारी रखा। उन्होंने पाकिस्तान के सिनेमा में भी कई यादगार फिल्में की और वहां भी उन्हें वही लोकप्रियता और सम्मान मिला। नूरजहां ने लगभग एक हजार गाने गाए और अपने जीवन काल में लगभग एक सौ फिल्मों में काम किया। चाहे वह प्रेम गीत हो या देशभक्ति गीत, उनकी आवाज का जादू हर धुन और हर लफ्ज में झलकता था। उनकी आवाज में इतनी ताकत और गहराई थी कि वह हर दिल तक पहुंच जाती थी। नूरजहां का योगदान बॉलीवुड के इतिहास में अमूल्य है।